नमस्कार दोस्तों, welcome back to your own channel trade target. आज का वीडियो तीन रीज़न की वजह से काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। पहला, कल है छुट्टी, जी हाँ, और कल हमने प्लान किया है कि आप सभी के लिए एक ऐसा धांसू वीडियो लेके आए बिल्कुल टेक्निकल एनालिसिस के ऊपर, जिससे आपको ट्रेडिंग करने या फिर इन्वेस्टिंग करने में आपको काफ़ी मदद मिलेगी मार्केट में। अगर आप नए भी हैं या आपके टेक्निकल फंडामेंटल अभी क्लियर नहीं है तो काफ़ी धांसू वीडियो होने वाला है। इसके लिए आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर अभी तक नहीं किया। दूसरा पॉइंट जिसके ऊपर हम डिस्कस करेंगे, इंपॉर्टेंट होने वाला है काफ़ी, निफ्टी का मोमेंट। जी हाँ, आज निफ्टी जिस पॉइंट पे खड़ा है अभी, जिस पॉइंट पे बिल्कुल वहाँ से बिल्कुल life time close to life time high कह लो आप, वहाँ पे मंडे क्या होगा, क्या अगेन एक बड़ा करेक्शन या फिर एक आर या पार, इस चीज़ के भी डिटेल में डिस्कस करेंगे आगे। और नेक्स्ट थर्ड पॉइंट के लिए ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है और वो है इस चीज़ के लिए। जी हाँ, आज जैसा आप सभी जानते हैं, आप ये चैनल हमारा नया है, हमने नया शुरू किया है और कोशिश करते रहते हैं कि आपके लिए हमेशा एडुकेशनल एडुकेशनल पर्पज़ के लिए कुछ नया वीडियो लेके आए। तो जिन भी आप लोगों ने सब्सक्राइब किया, आप लोगों को तहे दिल से मेरी शुक्रिया। तो चलिए without wasting much time let's begin आज का टॉपिक। लेकिन उससे पहले क्विक रिव्यू ले लेते, क्विक रिकैप ले लेते हैं कि आज मार्केट में हुआ क्या, उसके बाद हम आगे की कंटिन्यूटी शुरू करेंगे। सबसे पहले डिस्कस करते हैं ल्यूपिन से। जी हाँ, कल ही हमने डिटेल में इसके बारे में डिस्कस किया था और आज देखो पहले ही दिन 1.33% पॉजिटिव रहा। अभी भी ये सेक्टर और ये सेक्टर और ये शेयर काफ़ी अच्छा लगता है और अभी भी इसकी पूरी गैस ख़त्म हुई नहीं है, तो आप चाहे तो इसको अपने रडार पे रख सकते हैं। अब बात करते हैं आज क्या रहा मार्केट का मोमेंट। और बात करें सेंसेक्स की, Sensex 1.14 positive, great sign. आगे निफ्टी की बात करें, डॉट कल भी एक था, आज भी डॉट 1.09 और जो क्लोजिंग हुई है, जैसा कि कल हमने डिस्कस किया था कि कल की ओपनिंग काफ़ी अच्छी रह सकती है, लेकिन सेकंड हाफ में थोड़ा सा हमें हिकअप्स दिख सकते हैं और एग्जैक्टली वैसे ही हुआ। एक बार निफ्टी थोड़ा डाउन आया था, प्रॉफिट बुकिंग हुई थी और उसके बाद धीरे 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 निफ्टी बिल्कुल अपने बिल्कुल लाइफ टाइम बिल्कुल क्लोजिंग, एक बेहतरीन क्लोजिंग कह सकते हैं। मंडे मोमेंट में इसको डिस्कस करेंगे आगे चार्ट पे। बैंक निफ्टी अगेन 1.74, कल थोड़ा सा बिल्कुल कम परफॉर्म किया था निफ्टी के कंपैरिजन, लेकिन आज अगेन बेहतरीन परफॉर्मेंस। और बात करते हैं जहां थोड़ी सी कम तेज़ी रही वो है निफ्टी मिड कैप, जहां कल हमने देखा था 2 पॉइंट से भी ऊपर 2.5% की तेज़ी थी, वहां आज थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग आई। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि मिड कैप की गैस ख़त्म हो गई है या एक दिन नहीं चला, इसका मतलब ये नहीं कि निफ्टी मिड कैप में अब जान बा-, बाकी नहीं है। अभी देखते जाइए आप कैसे अच्छे शेयरों में कैसी आग लगती है।
अब बात करते हैं एडीआर रेशियो के, इसका जितना प्रूफ होता है वो मिलता है यहाँ। एडवांस डिक्लाइन रेशियो की बात करें, 995 शेयर एडवांस थे, 733 डिक्लाइन, दैट्स मीन ओके, थोड़ा सा ग्रीन साइड में ज़्यादा है, बट जैसे हमने कल देखा था जो आंखों को सुकून देने वाला था वैसा नहीं है, but this is again okay. अब बात करते हैं इंडिया विक्स की। जैसा कि आप देख सकते हैं विक्स बिल्कुल कंफर्टेबल हो चुका है, 19 के आसपास का, 20 क्लोज टू 20 आ चुका है। आज भी ढाई परसेंट क्लोज टू तीन परसेंट के में परसेंट में गिरावट है। Again this is positive sign, तो इस चीज़ पे भी हमें काफ़ी ध्यान रखना होगा। लेकिन अब इस पर ध्यान रखना होगा end of this month, end of this month के एक बार देखिए विक्स अगर बढ़ता है, एक बार ज़रूर बढ़ेगा, आज बोल रहा हूँ नोटिस करेंगे जब एंड ऑफ दिस मंथ में विक्स बढ़ता हुआ नजर, तब उस टाइम हमें काफ़ी सावधानी बरतनी होगी। अब बात करते हैं निफ्टी के चार्ट पर, क्या रहा है आज का मोमेंट और आगे क्या रह सकती है रणनीति। चलिए शुरू करते हैं, <coughs> एक्सक्यूज मी, चलिए शुरू करते हैं आज का डिस्कशन। जैसा कि आप देख रहे हैं, <coughs> आई एम सॉरी, थोड़े सी मुझे जुकाम है। आप देख सकते हैं यहाँ पे जिस दिन ये भारी गिरावट हुई थी ना, उसके बाद जैसे हमने डिस्कस किया था कि पिन बार जिस दिन बना था, मैं यहाँ पे ड्रॉ करके अगेन बताता हूँ, दिस कैंडल की बात कर रहा हूँ, तो ये एक बुलिश साइन हो सकता है और न-, उसका कंफर्मेशन मिला हमको कल कि यहाँ से ट्रेंड हो सकता है। अब ये काम करेगा, इस, इस पैटर्न को क्या कहते हैं अगर आप मैं बताऊँ तो इसको एक मॉर्निंग स्टार कहते हैं। जब भी एक गिरावट रेड कैंडल के बाद, एक रेड कैंडल के बाद उसके बाद पिन बार और उसके बाद ग्रीन कैंडल बने तो इसे कहते हैं मॉर्निंग स्टार। तो इंपॉर्टेंट हो सकता है ये आपके लिए, जब भी चाहे वो शेयर में बने चाहे मार्केट में बने, तो इसमें उसके बाद एक ट्रेंड रिवर्सल होता है। आज मु-, आज क्या है, बिल्कुल निफ्टी ने अपनी लाइफ जहां से एक बड़ा मेजर फॉल आया था, आप देख सकते हैं बिल्कुल निफ्टी डॉट वहीं पे बिल्कुल क्लोजिंग, वो भी क्लोजिंग दी है। तो दैट्स मीन, इसका मतलब ये है कि मंडे को एक बिल्कुल जैसे ही रेजिस्टेंस टूटेगा, हो सकता है गैप अप से ओपन हो जाए, गैप अप से ही टूट जाए, या फिर थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग होने के बाद धीरे धीरे इसमें एक रेजिस्टेंस लेने के बाद धीरे से ऊपर को निफ्टी हाई चांस है जिससे बढ़ेगा ही बढ़ेगा। अब रेजिस्टेंस निकल के क्या आता है, पहला रेजिस्टेंस जो निकल के आ रहा है वो आ रहा है 13,800, और एक जैसे ही ये लेवल पार होता है तो आपको बहुत ही जल्दी 14,000 और उसके बाद 14,100 का लेवल भी बहुत जल्दी दिख सकता है। ये रहा। बात करें 15 मिनट में क्या हुआ, जैसे कि हम, हमने कल बात की थी कि पहला हाफ तो सही रह सकता है, लेकिन सेकंड हाफ आप देख सकते हैं ये पॉइंट, जैसे ही मार्केट ओपन हुआ एक अच्छी तेजी फर्स्ट हाफ, उसके बाद एक करेक्शन आया, यू कैन सी है एक करेक्शन आया, यस। उसके बाद धीरे धीरे धीरे, लेकिन निफ्टी ने सपोर्ट लिया यहाँ पर 625 के आसपास, 600 का एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। अगेन दिस इज अगेन, जब भी मार्केट करेक्ट होती तो पहला सपोर्ट यही रहने वाला है 600 का लेवल।
उसके बाद एक धीरे धीरे बिल्कुल अपने डे हाई पे, जहाँ पे मॉर्निंग से प्रॉफिट बुकिंग डे हाई पे, अब जो आखिरी की कैंडल बनी है वो हो सकता है परसों मैक्सिमम हाई चांस है कि गैप अप ओपनिंग हम करें और बिल्कुल हम आगे बढ़ते जाएं। तो इस चीज़ पर ध्यान देना काफ़ी ज़रूरी है। और अगर आप ट्रेडर हैं, अगेन मैं टाइम एंड अगेन बार बार आपसे कहता रहता हूँ, आप ट्रेडर हैं, शॉर्ट टर्म ट्रेडर हैं, स्विंग ट्रेडर हैं, तो टाइम एंड अगेन अपना प्रॉफिट बुक करते रहे, कहीं ऐसा ना हो एकदम से एक बड़ा करेक्शन आएगा और आपका पूरा प्रॉफिट जो बुक्स में है वो बुक में नहीं रहेगा। ठीक है, इस चीज़ का ध्यान रखें। इन्वेस्टर हैं, रिमेन इन्वेस्टेड, तभी मज़ा आएगा। फ्रेश बाइंग की पोजीशन को अवॉइड करना है। अब बात करते हैं करेक्शन पे। जी हाँ, करेक्शन जब भी आएगा, अब आएगा ज़रूर, हैवी आएगा, जैसे पहले आया था वैसे ही आएगा। छोटा करेक्शन, ऐसा करेक्शन नहीं आएगा, तो हैवी करेक्शन आएगा क्योंकि हम ऑलरेडी मार्केट हाइट में होता है। जब भी मार्केट हाई पे होता है और जैसे तो सब लोग प्रॉफिट में होता है, जैसे गिरने को लगता है, जरा सा फॉल होता है तो एक पैनिक, पैनिक क्रिएट होता है। जैसे परसों हुआ था कि अब यहाँ से गिरेगा, तो हर कोई अपने प्रॉफिट बुक करने की तरफ जाता है और उसी वक्त मार्केट एक काफ़ी बिल्कुल एक ड्रास्टिकली फॉल होता है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना, तो बिल्कुल ट्रेलिंग ट्रेल करते जाएँ और रेगुलर, रेगुलर बेस पे प्रॉफिट बुक करते जाएं। This is, this should be your strategy. अब बात करते हैं आज के स्टॉक्स की। जैसा कि आप जानते हैं कस्टमर ही है, हम डेली के ऐसा स्टॉक के लेके आते हैं जो काफ़ी इस लेवल पे अपने रडार पे रखा जाए, बाई किया जाए तो आने वाले टाइम में काफ़ी अच्छा रिटर्न दे सकता है। और आज का स्टॉक आप सभी जानते हैं, so without wasting much time let's begin कि कौन सा है और क्या है उसकी डिटेल में एनालिसिस करते हैं। जी हाँ, जैसा आप देख रहे हैं HCL Tech। जी हाँ, ये काफ़ी अच्छा शेयर लगता है मुझको। मैंने जैसे ही कल भी अपने वीडियो में डिस्कस किया था कि मैंने इसके नीचे के लेवल में काफ़ी बाइंग, अच्छी बाइंग है इसमें। अगेन जब कल इसने एक बिल्कुल अच्छा बुलिश, एक बुलिश, हाँ, बुलिश कैंडल बनाई थी, ये ग्रीन वाले आप देख सकते हो, बुलिश इंगल्फिंग काइंड ऑफ कह सकते हो इसको, पूरा तो नहीं है बट हाँ है। आज जाके थोड़ा सा उसके बाद एक ऊपर अगेन थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग आई है, इसी में नहीं पूरी आईटी सेक्टर में आई है। आज आपके कोई भी आईटी का सेक्टर उठा लो ना, आज वो लाल निशान में ही होगा, क्योंकि काफ़ी कल बहुत अच्छी तेज़ी रही थी पूरे सेक्टर में ही, पाँच परसेंट, दस परसेंट, बारह परसेंट सभी सेक्टर भागे थे। अब इस सेक्टर, अब ये शेयर काफ़ी अच्छा लगने लग जाता है। अगेन अगर ये आपको किसी गिरावट में 900 या उससे नीचे मिल जाता है, 900 के आसपास भी अगर अभी ये चल रहा है 916 के आसपास, अगर 900 के आसपास भी आपको मिल जाता है और इसको आप होल्ड करते हैं, सिर्फ होल्ड करते हैं लॉन्ग टू मिड टर्म, तो आपको काफ़ी अच्छा रिटर्न देने वाला है। आप इस चैनल पे आके बोलेंगे कि trade target, thank you so much हमारा प्रॉफिट बनाने के लिए। क्या है उसके लेवल्स, टेक्निकल्स, target सभी डिस्कस करते हैं। एक बार क्विक में इसका 15 मिनट का चार्ट देख लेते हैं कि क्या रहा मोमेंट। ये देखें, जब कल परसों जब यहाँ, यहाँ दिखाता हूँ मैं आपको, अब देख रहे हैं ये चीज़, जब परसों के एक तेज़ी हुई थी उसके बाद आज जब बिल्कुल मॉर्निंग से ही शेयर में बिल्कुल प्रॉफिट बुकिंग आई है, ऐसा नहीं है शेयर या एक दिन नहीं चला तो शेयर ख़राब हो गया, बिल्कुल नहीं, अभी थोड़ा सा कूल ऑफ हो रहा है, नेक्स्ट जंप के लिए बिल्कुल रेडी हो रहा है। समहाउ अगर आपको 900 के आसपास अगर कैसे भी कोई भी डिप में कुछ यहाँ भी मिल जाता है, ऑल्दो आई डाउट कि यहाँ मिलेगा, बट इसका 900 का काफ़ी अच्छा सपोर्ट है, अगर वहाँ मिल जाता है तो this could be a great buy. तो इस, इसको हमें अपने वॉच लिस्ट पर रखना है। और अब बात करते हैं इसके फंडामेंटल और टेक्निकल एनालिसिस के। ऑल्दो हम सभी जानते हैं कि बेहतरीन कंपनी है, इसके बारे में ज़्यादा ना बताएं तो ही अच्छा है, कंपनी की बेइज्जती की बात हो जाएगी, बट फिर भी अगर हम इस पर एनालिसिस कर रहे हैं तो ज़रूर बात करेंगे और बात करेंगे साथ में target क्या हो सकता है। सबसे पहले बात करते हैं कंपनी के फाइनेंशियल के बारे में। जैसे कि आप देख रहे हैं बिल्कुल बिल्कुल 2017, 18 या और 19, आप देख रहे हैं यहाँ पे 17, 18, 19 एंड 20 कंटिन्यूसली अप ट्रेंड में है इसका रेवेन्यू एंड इसका प्रॉफिट भी 8 से लेकर 11 आ चुका है। दैट्स मीन ये शुद्ध मुनाफा, प्रॉफिट भी बढ़ रहा है, रेवेन्यू बढ़ रहा है। This is again great sign. Plus इसको लेने का दूसरा रीज़न क्या है, इस टाइम जो थीम चल रही है ना मार्केट में वो एक आईटी प्लस फार्मा की चल रही है और अब जाके वो आगे जाके भी ये कुछ टाइम और ये कंटिन्यू रहने वाली है। तो ऑलरेडी क्वार्टर थ्री के रिजल्ट आने वाले हैं, तो इसीलिए उसी एक्सपेक्टेशन में यही शेयर नहीं जितने भी आईटी के कंपनीज हैं सारे भाग रहे हैं। तो अब ऐसा इसके बिल्कुल हाई प्रोबेबिलिटी है कि एक अच्छा रिजल्ट कंपनी पोस्ट करे, तो तब तक लोग क्या करेंगे, लोग रिजल्ट आने के बाद बाय करेंगे। लेकिन आप देखना जिस दिन इसका रिजल्ट आएगा तब तक शेयर काफ़ी भाग जाएगा और रिजल्ट पॉजिटिव आने के बाद भी ये करेक्ट करेगा। जिस दिन आएगा ना उस दिन इस वीडियो का हम एक बार फिर से डिस्कस करेंगे। तो कंपनी के फंडामेंटल में कोई कमी नहीं है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं इसके, ये देखिए इसके की मैट्रिक्स के बारे में। इंडस्ट्री पी है, अगर आप देखोगे इंडस्ट्री पी है 29 और ये आपको मिल रहा है 22 में। सस्ता है? जी हाँ सस्ता है, बिल्कुल सस्ता है। तो इसको अपने रडार पे आप रख सकते हैं। अगर आप इससे कंपेयर करोगे टीसीएस से या बाकी, बाकी भी जितने भी शेयर हैं उनसे, तो आपको सबसे ज़्यादा सस्ता मिलेगा इस टाइम। तो इस अगेन एक और पॉइंट है जिसके वजह से इसको रडार पे रखना चाहिए। अब बात करते हैं एनालिस्ट के राय। एनालिस्ट लोग इसको 88% लोग इसको अभी 88% एनालिस्ट इसको बाई की रेटिंग दे रहे हैं। Again this is a great sign. जब बड़े प्लेयर मार उठा रहे होते हैं तो हम, हम लोगों को भी अपने एनालिसिस करने के बाद उस स्टॉक पे ध्यान देना चाहिए। अब बात करें इसके, अब बात करते हैं इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में। आप देख सकते हैं प्रमोटर होल्डिंग, प्रमोटर के पास कंसिस्ट, मैं आपको ज़रा ड्रॉ करके दिखा देता हूँ। यह देख रहे हैं शेयर होल्ड, हम यहाँ बात करें शेयर होल्डिंग के बारे में, और यह है 19 क्वार्टर टू क्वार्टर थ्री मार्च 20 और ये दूसरा सितंबर क्वार्टर। तो पूरे क्वार्टर के आप यहाँ पे रिजल्ट देख सकते हैं।
सबसे सबसे इंपॉर्टेंट बात जो हमेशा मैं डिस्कस करता हूँ, प्लेज। क्या कंपनी के कंपनी ने अपने शेयर उधार रख उधार गिरवी रखे हैं? उधार है? जी नहीं। सबसे इंपॉर्टेंट होता है किसी भी शेयर में एंट्री करने से पहले फंडामेंटल एनालिसिस में पहला पॉइंट यही होता है। अब बात करें एफ I S की, क्या हो रही है? एफ I S की होल्डिंग काफ़ी अच्छी है, आप देख सकते हैं पूरा 19 से लेकर सितंबर तक 24, 25 को भी बिल्कुल मेंटेन रख रहे हैं। एक दो परसेंट की कभी कभी प्रॉफिट बुकिंग होती है तो दैट इज़ ओके, इसमें कोई घबराने वाली बात है नहीं। डी I S की बात करें, डी I S ने भी बिल्कुल कंसिस्टेंसी के साथ बढ़ा है। आप देख सकते हो पिछले साल 9 से लेकर इस साल 12 तक हो चुका है, 12। अगेन जब उनको कुछ इसमें प्रॉफिट दिख रहा है, जब उनको लग रहा है कि कंपनी का शेयर ऊपर जाएगा, तभी वो लोग भी इसमें इन्वेस्ट कर रहे हैं, अपनी होल्डिंग को बढ़ा रहे हैं। This is again good sign. Financial institute institute की बात करें, उनकी भी होल्डिंग है, ऑल्दो बहुत ज़्यादा नहीं है बट है। और इंश्योरेंस कंपनी की बात करें, इंश्योरेंस कंपनी ने भी यहाँ 3 से लेकर अभी यहाँ आप देख सकते हैं 3 और यहाँ देख सकते हैं 4, 4.31 तक इंश्योरेंस कंपनी ने अपनी होल्डिंग को बढ़ाया है। Again this is a good sign. अब बात करते हैं म्यूचुअल फंड की। म्यूचुअल फंड के पास भी अच्छी क्वांटिटी में है, फाइव फाइव अभी चला क्लोज टू सिक्स परसेंट। आप देख रहे हैं यहाँ पे क्लोज टू सिक्स परसेंट, यहाँ फोर पॉइंट फाइव था। दैट्स मीन सभी लोग इसमें अपनी होल्डिंग को बढ़ा रहे हैं। तो अगेन दिस ये एक रीज़न हो सकता है शेयर को अपने रडार पे रखने का। अब बात करते हैं इसका लेवल्स क्या हो सकते हैं, टारगेट्स क्या हो सकते हैं आने वाले टाइम में, फिर चाहे आपको जैसे होराइजन हो उस होराइजन के अकॉर्डिंग हम इसमें बात करेंगे। ये देखिए 43, आप देख रहे हैं ये पार्ट, आ, ये देख रहे हैं आप 43 एनालिस्ट इसको कवर कर रहे हैं। दैट्स मीन उनकी राय है कि उनमें से 88% इसको बाई की रेटिंग दे रहे हैं, जो ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं डिस्कस कर चुके हैं। तो इसको इंपॉर्टेंट रह जाता है काफ़ी देखना। अब बात करते हैं इसके नेक्स्ट क्या रह सकता है इसके लेवल्स एंड टारगेट। जी हाँ, यहाँ देख सकते हैं आप, यहाँ देख सकते हैं ये आने वाले समय में इसके जो टारगेट हो सकते हैं ना वो चौदह सौ चौंसठ तक के टारगेट दे रहे हैं। ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, ये एनालिस्ट लोगों के टिकर टेप पे जाके मैंने चेक किया है, तो वहाँ की ये, ये आप देख लीजिए, ये, ये है वो उसका मिड हाई का और लो और मिड साइज का देखो तो यहाँ से अभी भी दस परसेंट के ऊपर, तो काफ़ी मुझे अभी अच्छा लगता है। तो आप चाहें तो उसको कंसिडर कर सकते हैं। अगर आप उसको लॉन्ग टर्म रखते हैं तो I am very sure ये जो ये जो टारगेट दिए हैं इस इस दिसंबर से लेकर नेक्स्ट दिसंबर तक के लिए दे रहे हैं, यानी एक साल के हैं, कभी भी उस बीच में ये शेयर उस पॉइंट तक पहुंच सकता है। तो अच्छा शेयर है, अच्छा फंडामेंटली है, अच्छे वैल्यूएशन पे मिल रहा है और काफ़ी अच्छा इसमें अट्रैक्टिव प्राइस भी है। अगर आपको 900 के आसपास मिलता है तो आपको एक बाई इनिशिएट करना चाहिए, बाकी आपके ऊपर है, ज़रूरी नहीं है हर चीज़ जो मैं यहाँ हम डिस्कस करते हैं आपको बाई करना है सेल करना है, बट हाँ उनको आप वॉच लिस्ट पर लगा के अपनी लर्निंग को इन्हांस कर सकते हैं, सीख सकते हैं कि चीज़ें कैसे काम कर रही हैं।
चलिए अब आखिरी में बात कर लेते हैं कल की गिफ्ट की। जी हाँ, जैसा कि आप सभी जानते हैं कल आएंगे सेंटा भैया, और उसी के रिगार्डिंग उसी के रिगार्डिंग कल हम आपके लिए एक ऐसा धांसू सा वीडियो लेके आएंगे। जैसा कि ये एडुकेशनल चैनल है तो एक एडु, एडुकेशनल ही से ही रिलेटेड एक ऐसा वीडियो लेके आएंगे टेक्निकल के ऊपर, जिससे आपके सभी टेक्निकल जितने भी डाउट्स हैं, क्वेरी हैं, सब क्लियर कर देंगे। हाँ, थोड़ा सा वीडियो लंबा होगा क्योंकि चीज़ें आपको समझानी है, ऐसा नहीं है ना कि गाना सुना के चले जाना उसके बाद ओए होए होए मुंडे मुंडे करके निकल गए। अच्छे से समझाएंगे, थोड़ा सा वीडियो लंबा हो सकता है, समय निकाल के देखिए। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारा TRADE TARGET जो हमारी फैमिली है इसका हिस्सा बन सकते हैं। सो लेट्स ग्रो टुगेदर और विदाउट वेस्टिंग मच टाइम कल मिलता है। Thank you so much, happy investing till the time.